जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, share कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि माँ काली किसी भी भक्त को स्वीकार करने में इतना समय क्यों लगाती है, इसका क्या कारण है और किस कारण से भक्त को इतनी परीक्षा देनी पड़ती है, माँ को इतना मनाना पड़ता है। देखिए, कोई भी देवी देवता जो होते हैं, एक देवता तो जो होते हैं वो सौम्य स्वभाव के होते हैं, जैसे कि भगवान कृष्ण हैं, श्री राम हैं, तो ये देवता सौम्य स्वभाव के हैं। भोलेनाथ हैं वो भी सौम्य स्वभाव के हैं, माँ गौरा हैं वो भी सौम्य स्वभाव की हैं और ब्रह्मा जी हैं वो भी सौम्य स्वभाव के हैं। लेकिन जो प्रचंड देवी देवता होते हैं, जैसे कि माँ काली हैं, बालाजी महाराज हैं और भैरव जी महाराज हैं, ये कलयुग में जागृत शक्तियाँ हैं, साक्षात रूप से विद्यमान है पृथ्वी पर। तो ऐसे समय में ये लोग प्रचंडता लिए हुए हैं और प्रचंड देव हैं, सौम्य देव नहीं हैं। तो यही कारण होता है कि ये अपने भक्त की परीक्षा लेते हैं और इतनी परीक्षा लेने के बाद जब इनको भक्त एक खरा सोना दिखाई देता है, क्योंकि खरा सोने को ही ये देवता अपनाते हैं, चाहे उसमें भैरव जी हों, बालाजी महाराज हों या फिर माँ काली हों। जब भक्त खरा सोना होता है, यानी परीक्षा पार करके वो एक खरा सोना उन्हें निकलता है, दिखाई देता है कि ये बच्चा खरा सोना है, तो उस बच्चे को ही ये स्वीकार करते हैं। अन्य सामान्य व्यक्ति जो कपटी होते हैं, जो अपने वचन के पक्के नहीं होते, जो व्यक्ति लालची होते हैं, ऐसे व्यक्ति को ये देव बिल्कुल नहीं अपनाते हैं। और जो इनके साथ में धोखा करता है, क्योंकि देवी देवता कोई भी होती है, जो भी ऊर्जा होती है वो हमारे भाव पर चलती है। सबसे प्रथम चीज़ जो होती है किसी भी देवी देवता को मनाने की, वो हमारे भाव ही होते हैं। और अगर हम भगवान के साथ में किसी भी प्रकार की कपटता करते हैं, कपटता से अर्थ होता है कि आप भगवान के लिए कोई मन्नत बोल देते हैं कि हम आपके लिए ये करेंगे वो करेंगे, तो आप उस कार्य को नहीं करते हैं, या फिर कोई वचन करते हैं आप भगवान से कि भगवान हम आप हमारा ये कार्य कर दीजिए, हम आपके लिए ये कर देंगे, या फिर आप एक ऐसा वचन करते हैं कि हम अपनी गलती में सुधार करेंगे, हम ये कार्य नहीं करेंगे, और उसके बाद आप उस वचन को तोड़ते हैं। तो वचन भंगी व्यक्ति माँ काली को बिल्कुल भी पसंद नहीं होते, क्योंकि माँ काली स्वयं भी वचन की पक्की हैं। अगर उन्होंने आपसे कोई वचन कर लिया है तो वे उस वचन को अवश्य ही पूर्ण करती हैं, चाहे कोई भी परिस्थिति हो। तो ऐसी परिस्थिति में जो व्यक्ति वचन भंगी होता है, अपने वचन को तोड़ता है, तो ऐसे व्यक्ति को माँ काली बिल्कुल भी पसंद नहीं करती है। साथ ही माँ काली का एक स्वभाव ऐसा भी है कि अगर कहीं पर भी सौम्य देवता की बात आती है और प्रचंड देव की बात आती है, अगर आपके शरीर पर दो सवारी आती हैं, जैसे कि माँ दुर्गा की सवारी आती है या फिर माँ काली की सवारी, दोनों सवारी एक साथ आती है आपको। लेकिन अगर बात की जाए माँ काली की तो माँ काली हमेशा माँ दुर्गा से आगे रहती हैं, यानी सबसे पहले वो अपना नंबर लेती हैं। कभी भी अगर शरीर पर आने वाली बात होगी तो माँ काली ही आपके शरीर पर आएंगी, माँ दुर्गा आपके शरीर पर आना कम हो जाएगी। जैसे एक बच्चे का हम मेरे से प्रश्न था तो उन्होंने ये हमसे पूछा था कि माँ पहले हमारे शरीर पर केवल माँ दुर्गा की सवारी आती थी, लेकिन कुछ दिन बाद हमारे शरीर पर माँ काली की सवारी आने लगी। लेकिन जब से माँ काली की सवारी आती है तो माँ दुर्गा की सवारी हमें आनी बंद हो गई है। जब भी हम याद करते हैं तो माँ काली ही आती है। तो इसका यही कारण है कि माँ काली सबसे पहले आगे रहती हैं, उन्हें हर चीज़ नंबर वन चाहिए। और उनके अंदर एक खासियत ये भी है, वो भक्त की धैर्य की परीक्षा लेती हैं कि उसमें कितना धैर्य है। और जिस बच्चे में धैर्य होता है वो माँ का खरा सोना होता है। और आपको विषम परिस्थितियों में डालकर एक ऐसी परिस्थिति में जहाँ पर आप त्राहिमाम करते हैं, जहाँ पर आप माँ से हाथ जोड़कर ये कहते हैं कि हे माँ आप हमें क्षमा कर दो, हम आपके दास हैं, आपके बच्चे हैं, उस परिस्थिति में आपको ला करके तब माँ माई आपका बेड़ा पार करती है। तो माँ इतनी कठिन परीक्षा बच्चों की लेती है। लेकिन कुछ बात, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो मेरी बात से सहमत नहीं होंगे, वो कहेंगे माँ है, माँ होती है, लेकिन हर माँ का स्वभाव अलग अलग होता है। इस संसार में जितनी भी माएँ हैं सबका स्वभाव आपको एक जैसा नहीं मिलेगा, कोई सौम्य होगी, कोई कड़क होगी। तो उसी प्रकार से माँ काली सौम्यता के साथ साथ कहीं ना कहीं कठोरता भी ग्रहण करती हैं, क्योंकि उनका जो जो भी अवतार हुआ था, माँ काली जो प्रकट हुई थी वो प्रचंडता के लिए हुई थी, लेकिन भक्तों के लिए, बच्चों के लिए वो माँ है, तो इसी कारण से वो सौम्यता भी ग्रहण करती हैं। लेकिन जहाँ पर बात परीक्षा की आती है, जहाँ पर बात अपनाने की आती है, तो माँ भगवती वहाँ पर पूरा कठोरता के साथ में बच्चे की परीक्षा भी लेती हैं और उसके बाद जब वो एक बार किसी को अपना लेती हैं, माँ काली की एक विशेषता ये भी है कि जब माँ काली किसी को अपना लेती हैं तो फिर जल्दी से उसको छोड़ती नहीं, जन्म जन्मांतर तक उसके साथ रहती हैं। आपने देखा भी होगा कि जिन लोगों को माँ काली की सवारी आती है उनको लगातार पीढ़ी दर पीढ़ी सवारी चलती है। अगर एक घर में पीढ़ी में किसी को सवारी आती है तो वही सवारी ट्रांसफ़र होती रहती है माँ काली की। उसका कारण ये होता है कि जब वो उद्धार करने पे आती हैं तो पीढ़ियों का उद्धार कर देती हैं। और जिन बच्चों के साथ पीछे से चलती आती हैं, यानी उनके पहले जन्म से माँ काली चल रही होती हैं, तो वो जन्म जन्मांतर तक आपके साथ चलती रहती हैं। यानी एक जीवन की परीक्षा पार करने के बाद में आप अपने आने वाले कई जन्मों तक का उद्धार कर लेते हैं। तो ये माँ काली की विशेषता होती है।
तो इस प्रकार से माँ काली कठिनता से पाई जाने वाली और सौम्यता से रहने वाली माँ भगवती माँ देवी हैं। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं कि माँ काली को पाना इतना आसान भी नहीं है और इतना मुश्किल भी नहीं है, लेकिन परीक्षा आपकी अवश्य होगी, आपकी धैर्य की भी परीक्षा होगी। और जो लोग शमशान काली की सवारी लेते हैं, आपने शायद आप जानते भी हो, इस पर मैंने वीडियो भी अपलोड की थी। जो लोग शमशान काली की सवारी लेते हैं, माँ भगवती उनकी कठिन परीक्षा लेती हैं और उनको त्वचा संबंधी रोग भी कई बार दे देती हैं। और वो रोग भी ऐसे होते हैं जिसका कोई कारण नहीं होता और जिसका कोई इलाज नहीं होता। तो महामाई इतनी गहन परीक्षा लेने के बाद ही अपने भक्त को अपनाती हैं और अपनाने के बाद में उसका बेड़ा पार करती हैं। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।